Hello friends, welcome to wifistudy. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का wifistudy a part of Unacademy. Good afternoon guys, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? दोस्तों उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे और आपकी तैयारी जो है ये भी मेरे प्यारे मित्रों बहुत अच्छी चल रही होगी। जल्दी से जल्दी एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, उसके बाद आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की चर्चा को हम प्रारंभ करते हैं। मेरे प्यारे साथियों जल्दी से जल्दी एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, उसके बाद में आज की इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मेरे प्यारे साथियों एक बार सभी बच्चे जुड़ जाइएगा और काफ़ी महत्वपूर्ण टेस्ट आज आपका होने वाला है, शेयर कर दीजिएगा दबा के एक बार सभी के सभी। आज इंडिया पॉलिटी चलिएगा जल्दी से जल्दी आपके लिए क्या किया जाएगा, गुरुवार से ले गुरुवार तक मुझे टाइम दीजिएगा, उसके बाद में इंडियन ज्योग्राफी और इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड भी प्रश्न साथ में ही आपको कंप्लीट करवा दिए जाएंगे, ठीक है ना। हाँ जी, सभी को राधे राधे, नमस्कार, गुड आफ्टरनून। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, Unacademy लर्निंग ऐप पर अगर आपने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो मुझे आप यहाँ पर फॉलो अवश्य कीजिएगा। मेरे प्यारे साथियों Praveen Kumar के नाम से आप मुझे सर्च कीजिएगा। जैसे ही आप मुझे सर्च करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों मेरा प्रोफाइल यहाँ पर दिखेगा और यहाँ आप मुझे फॉलो अवश्य कर लेना ताकि मेरे द्वारा जो भी स्पेशल क्लासेस लगाई जाती हैं उनका नोटिफिकेशन मेरे प्यारे दोस्तों आप लोगों को मिल सकेगा। जैसे शाम को पाँच बजे से छः बजे तक अपनी स्पेशल क्लास रहती है राजस्थान करंट अफेयर को लेकर के। अगर आप ये क्लास अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं तो इसको ज्वाइन कीजिएगा और क्लास में एंट्री के लिए आपको रेफरल कोड लगाना है प्रवीण इलेवन, ठीक है ना। बिल्कुल फ्री स्पेशल क्लास रहेगी और पीछे के वीडियोस भी आपको देखने को आसानी के साथ में मिल सकेंगे। साथ ही साथ अभी मेरे कोर्सेज अवेलेबल हैं आरपीएससी कैटेगरी में और SSC कैटेगरी में। अगर इनमें से कोई भी बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड है प्रवीण इलेवन, इसका इस्तेमाल आप लोग कीजिएगा, जिससे टेन परसेंट का डिस्काउंट मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को मिल जाएगा। साथ ही साथ जिस भी कैटेगरी में आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं उसी कैटेगरी में जितने भी एजुकेटर होंगे उनकी सबकी क्लासेस आपको एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में मेरे प्यारे दोस्तों मिल जाएगी। साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर वीकली क्विज भी करवाया जाता है, डाउट सेशन भी रखा जाता है और पीडीएफ भी मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाती है। शाम को पांच बजे से छह बजे तक स्पेशल क्लास जरूर ज्वाइन करेंगे और अभी तीन बजे से चार बजे तक अपनी इलेवन हंड्रेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं स्टैटिक जीके के, इसकी क्लास रहती है मेन चैनल पर wifistudy पर, तो इसको भी आप लोग अवश्य ज्वाइन करेंगे सभी के सभी बच्चे। आपके लिए काफी बेनिफिशियल क्लास रहने वाली है तीन बजे से चार बजे तक। चलिएगा जी, शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले प्रश्न की। और पहला प्रश्न आपका ये आता है, <clears throat> भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में धन निष्कासन के संबंध में उपयुक्त कथन का चुनाव कीजिएगा। Choose the correct statement regarding drain of wealth theory in the context of Indian freedom struggle. निष्कासन का सिद्धांत व्यवस्थित रूप से सर्वप्रथम दादाभाई नौरोजी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था।
इस सिद्धांत के माध्यम से नौरोजी ने यह साबित करने की कोशिश की कि ब्रिटेन भारत से बाहर धन की निकासी कर रहा है। धन धन निष्कासन में होम चार्ज शामिल थे, या फिर मेरे प्यारे दोस्तों all the statements are correct, क्या सभी कथन सही हैं क्या? आपसे धन निष्कासन के संबंध में यह प्रश्न मेरे प्यारे साथियों पूछा गया है। जल्दी से जल्दी एक बार सेशन को शेयर कर देंगे सभी के सभी बच्चों और इसका आंसर बताएंगे। देखें, धन निष्कासन का सिद्धांत आपको पता ही होगा मेरे प्यारे साथियों, दादाभाई नौरोजी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था और उन्होंने सर्वप्रथम, मैं यूं कह दूं कि व्यवस्थित रूप से उनके द्वारा ही सर्वप्रथम इसको प्रस्तुत करने का कार्य किया गया। इसका मतलब ये कथन बिल्कुल ठीक है और इसके माध्यम से उन्होंने ये भी साबित किया था कि ब्रिटेन भारत से बाहर धन की निकासी कर रहा है, यहां से मेरे प्यारे दोस्तों धन ले जाने का कार्य उनके द्वारा किया जा रहा है, बिल्कुल ये भी ठीक है। और मेरे प्यारे दोस्तों होम चार्ज जो थे ये भी बिल्कुल यहां पर शामिल थे। इसका मतलब क्या हो जाएगा, सभी स्टेटमेंट जो हैं, ये सारे कथन जो हैं ये मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल इसके करेक्ट हैं। तो बिल्कुल इसका डी ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी कथन जो हैं ये मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल ठीक हैं धन निष्कासन के सिद्धांत से रिलेटेड अगर प्रश्न आप लोगों से पूछा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। The East Indian Association Dadabhai Naoroji, the Indian League Sisir Kumar Ghosh, Land Holder Society Debendranath Tagore, Madras Native Association Gajula Lakshmi Narasu Chetty. ये आपको बताना है कि इनमें से गलत कौन सा है, सुमेलित कौन सा नहीं है। सेशन को शेयर जरूर कर देंगे सभी के सभी बच्चे, शानदार तरीके से अच्छे वाले प्रश्न मैं आपको अब करवाने वाला हूं, जिनको करके मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आप अपने आने वाले एग्जाम में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सेशन को शेयर कर दीजिएगा एक बार सभी के सभी बच्चे और इसका आंसर बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है। तो देखिएगा, हम बात अगर करेंगे the East Indian Association Dadabhai Naoroji के द्वारा ही स्थापित किया गया था, बिल्कुल ठीक है। The Indian League Sisir Kumar Ghosh बिल्कुल ठीक है जी। और द लैंड होल्डर सोसाइटी कलकत्ता में हमने चर्चा की थी, 1838 की बात आती है मेरे प्यारे दोस्तों, क्या देवेंद्रनाथ टैगोर थे क्या? नहीं थे। यहां पर स्थान आएगा जी द्वारकानाथ टैगोर। कौन है जी? द्वारकानाथ टैगोर की हम बात अगर करेंगे तो बिल्कुल सी ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा, ये सुमेलित नहीं है, है ना मेरे प्यारे दोस्तों। बात अगर की जाएगी, हम चर्चा अगर करें तो आपको पता होगा लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना आपके देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा नहीं बल्कि द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा की गई थी।
तो बिल्कुल ये मैच जो था ये गलत था, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। सेशन को जरूर जरूर शेयर करते रहेंगे सभी के सभी बच्चे। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था? The first session of the Indian National Congress was held under the presidency of A O Hume, Badruddin Tyabji, J B Kripalani या फिर डब्ल्यू सी बनर्जी। ये तो बड़ा सीधा सा सिंपल सा प्रश्न है, आसानी के साथ में इसका जवाब आप बता सकते हो मेरे प्यारे साथियों। शेयर वेयर करते रहेंगे सभी के सभी बच्चे। एक बार जहां भी आप जिस किसी भी ग्रुप में जुड़े हो मेरे प्यारे साथियों, उस ग्रुप में एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं। तो मेरे प्यारे साथियों, आपसे पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। अब मेरे प्यारे दोस्तों, फर्स्ट सेशन की बात अगर की जाए, 1885 की बात आती है, अठारह सौ पिचासी ईस्वी में मुंबई की अगर हम चर्चा करें, और मुंबई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज था क्या? बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में ये प्रथम अधिवेशन आयोजित किया गया था। और इसके प्रथम प्रेसिडेंट जो आते हैं, क्या डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे क्या? बिल्कुल, फाउंडर तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे, लेकिन आपसे अध्यक्षता किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया, तो ये फर्स्ट प्रेसिडेंट व्योमेश चंद्र बनर्जी आते हैं। सीधा सा सिंपल सा प्रश्न था, आसानी के साथ में मेरे प्यारे साथियों आप बता सकते थे। बिल्कुल व्योमेश चंद्र बनर्जी, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा जी, अगला प्रश्न क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम किसके द्वारा दिया गया था, ये आपको बताना है। The name Indian National Congress was given by S N Banerjee या फिर फिरोज शाह मेहता, दादाभाई नौरोजी या फिर एम जी रानाडे, <clears throat> महादेव गोविंद रानाडे, किसके द्वारा दिया गया था? हाँ जी, जल्दी से जल्दी बताओ। देखें, the name Indian National Congress was given by किसके द्वारा? एस एन बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, दादाभाई नौरोजी या फिर एम जी रानाडे। क्या होगा इसका सही उत्तर? जल्दी से जल्दी फटाक से बता दो। ये मैंने जब आपको टेस्ट सीरीज स्टार्ट करवाई थी मेरे प्यारे साथियों, तब भी मैंने आपको बताया था इसके बारे में, है ना। कई बार हमने इसके बारे में चर्चा कर ली है, डिस्कस कर लिया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम किसके द्वारा दिया गया था? बिल्कुल ठीक है चौधरी तेजा, ये बिल्कुल ठीक आंसर बता रहे हैं। निकिता छिंपा बिल्कुल ठीक है, राजीव पांडे जी, राजेश कुमार, बिल्कुल सभी बच्चों का सही आंसर है। प्रियंका साहू और राजीव पांडे बिल्कुल ठीक है जी। सनी नामदेव, दादा भाई नौरोजी के कहने पर दिया गया था क्या?
बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा जी। दादा भाई नौरोजी के द्वारा मेरे प्यारे दोस्तों, दादा भाई नौरोजी के कहने पर इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया था। नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेजी अध्यक्ष कौन था? The first English to become the president of Indian National Congress. ये आपको बताना, George Yule, William Wedderburn, Alfred Webb या फिर हेनरी कॉटन। ये भी आसान सा ही प्रश्न है, आसानी के साथ में इसे भी आप लोग मेरे प्यारे दोस्तों बता सकते हो। जल्दी से जल्दी बता दीजिएगा। फिर देखें, हाँ जी, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से जल्दी आंसर बताइएगा मेरे प्यारे साथियों। प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जो था ये कौन था? तो मेरे प्यारे साथियों, बात अगर हम करेंगे 1888 की बात आती है, 1888 ईस्वी की बात हम अगर करें, 1888 ईस्वी में सेशन जो हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों, क्या इलाहाबाद में था क्या? और इलाहाबाद के प्रेसिडेंट की अगर हम चर्चा करेंगे, अध्यक्ष की अगर बात की जाएगी तो मेरे प्यारे दोस्तों जॉर्ज यूल इसके जॉर्ज यूल जो था इसका अध्यक्ष था। और प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष के बारे में अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन था, तब मेरे प्यारे दोस्तों करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? जॉर्ज यूल आ जाएगा जी, बिल्कुल जॉर्ज यूल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिएगा जी, हाँ जी, जल्दी से जल्दी बता दीजिएगा, जल्दी से जल्दी इसको, बिल्कुल ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जॉर्ज यूल हो जाएगा। अरे भीमाराम भाई, मैंने तो पूरा कंप्लीट करवा दिया, तू पता नहीं कहाँ गायब रह गया होगा। ठीक है, मैंने तो पूरा कंप्लीट करवाया है, क्लास देख के देख, एक मिनट वीडियो देख, सारे पूरा कंप्लीट करवा रखा है। Who wrote the first official history of Indian National Congress? किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम आधिकारिक इतिहास लिखा था? Pattabhi Sitaramayya, B N Pandey, R C Majumdar या फिर डॉक्टर ताराचंद। मेरे प्यारे साथियों, आपसे पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है उसका आधिकारिक इतिहास किसने लिखा था? भीमाराम, मैंने बोल दिया भाई तेरे को, तो यूट्यूब पे सर्च करके देख, पूरा मॉडर्न history करवाया गया है, मिडाइवल करवाया गया है, एंसेंट करवाया गया है। अब तू पता नहीं कहाँ खोया रह गया होगा लॉकडाउन में, पता नहीं तू कहाँ था। मैंने लॉकडाउन के दौरान ये पूरा मामला सेट कर दिया था, सर्च कर ले, वीडियो मिल जाएगी क्लास तेरे को, ठीक है ना। इसका आंसर बताओ देखें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम आधिकारिक इतिहास किसने लिखा, कौन बताएगा जी ये देखें। हाँ जी, राकेश पटेल, ठीक है, निकिता, जल्दी से जल्दी बताओ देखें। अरे मेरे प्यारे साथियों, बात अगर की जाएगी, हाँ ये निकिता छिपा कह रही हमने पूरा पढ़ा है, बिल्कुल ठीक है जी। तो मेरे प्यारे साथियों आरसी मजूमदार पे जा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हो मेरे प्यारे साथियों। बात अगर की जाएगी पट्टाभी सीतारमैया के द्वारा लिखा गया था, ध्यान में रख लेना इस बात को, पट्टाभी सीतारमैया। क्या मैंने बताया था आज़ादी के बाद प्रथम अधिवेशन जो हुआ था जयपुर में, उसके प्रेसिडेंट पट्टाभी सीतारमैया थे क्या? बिल्कुल उन्हीं के द्वारा मेरे प्यारे दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम आधिकारिक इतिहास लिखा गया था। ठीक है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम वंदे मातरम गाया गया था? In which session of the Indian National Congress the national song Vande Mataram was sung for the first time? अठारह सौ सत्तासी का मद्रास अधिवेशन, अठारह सौ अट्ठासी का इलाहाबाद अधिवेशन, अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन या फिर 1907 का सूरत अधिवेशन। ये भी इजी प्रश्न है, इजी लेकिन इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों। बात अगर की जाएगी मेरे प्यारे साथियों, मैंने आपको बता रखा है पहले से ही, क्या बता रखा है मैंने, ये कह रखा है दोनों बातें याद रखेंगे, उन्हें अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन और 1911 का कलकत्ता अधिवेशन। अठारह सौ छियानवे में तो प्रथम बार वंदे मातरम, 1911 ईस्वी में मेरे प्यारे दोस्तों प्रथम बार जन गण मन। तो बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों बात अगर हम करें अठारह सौ छियानवे ईस्वी का जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ, जिसके प्रेसिडेंट आते हैं रहीमतुल्ला सयानी, आप लोगों को पता होगा, बिल्कुल इसके बारे में हम डिस्कस पहले भी कर चुके हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कलकत्ता सेशन जो हुआ 1896, इसी में मेरे प्यारे दोस्तों प्रथम बार जो है वंदे मातरम गाया गया था जी। अगले प्रश्न को देखिएगा, किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन उदारवादियों और उग्रवादियों दो धड़ों में हुआ? In which session of the Indian National Congress split into two part, moderates and extremist? Surat अधिवेशन, नागपुर अधिवेशन, बंबई अधिवेशन या फिर इलाहाबाद अधिवेशन। हाँ जी, जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताइएगा। देखें किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन दो पार्ट में हुआ। फटाक से जल्दी से आंसर बता दो देखें। नहीं पूजा जी, मैंने आपको कहा था पहले ही, नहीं होगी, स्पेशल में होगी। स्पेशल में ज्वाइन कर लेना शाम को पाँच से छः आरपीएससी में।
RPSC category special session join कर लेना, जो भी बच्चे राजस्थान से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पर बता दूंगा सब कुछ। अरे तो भैया सूरत अधिवेशन होगा कि नहीं होगा? 1907 की बात आती है, उन्नीस सौ सात ईस्वी की बात आती है। रास बिहारी बोस इसके प्रेसिडेंट थे। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर गरम दल और नरम दल में विभाजन हुआ था या नहीं हुआ था? बिल्कुल हुआ था मेरे प्यारे साथियों, गरम दल और नरम दल में विभाजन हो गया था 1907 ईस्वी। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सूरत अधिवेशन की बात हम अगर करते हैं, ठीक है जी, चलेगा जी, आगे बढ़ रहे बढ़ते हैं। सर वॉइस नहीं आ रही है प्रशांत सोनी जी, भाई तेरे पास नहीं आ रही है, बाकी के सबके पास बिल्कुल वॉइस एकदम टकाटक क्लियर आ रही है मेरे प्यारे दोस्त। तो एक बार रिफ्रेश कर ले, हो सकता है तेरे नेटवर्क प्रॉब्लम होगी, यहाँ से बिल्कुल टकाटक मामला चल रहा है। निम्न में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1909 ईस्वी के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, यह आपको बताना है। निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1909 ईस्वी का जो लाहौर अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता की थी? दादाभाई नौरोजी, रास बिहारी घोष, मदन मोहन मालवीय या फिर बिशन नारायण दास। 1909 ईस्वी का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता मेरे प्यारे साथियों किसके द्वारा की गई थी? अरे गरम दल और नरम दल समझाएं सुखदेव जाखड़ जी, गरम दल और नरम दल में क्या है? कुछ नहीं है भाई मेरे। बात अगर हम करेंगे, ये मान लीजिए गरम दल है और ये मेरे प्यारे दोस्तों नरम दल है। अगर हम चर्चा करेंगे नरम दल के नेता जो थे, ये ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट जो यहाँ पर शासन कर रही थी, भारतीय आ, आ, मैं यूं कह दूं कि आ, जो अंग्रेजी सरकार जो यहाँ पर शासन कर रही थी, उनके सामने इस दल के नेता किसी भी प्रकार की कोई हड़ताल करना, धरना करना, प्रदर्शन करना आदि नहीं किया करते थे। ये अपना एक व्यक्ति सरकार के पास में भेजते थे अपनी मांग को मनवाने के लिए, या फिर लेटर लिख करके उनसे अपनी मांग को मनवाया करते थे। जबकि इनसे विपरीत ठीक ये मामला उल्टा है भाई। ब्रिटिश सरकार जब भी कोई कानून पास करती थी जो भारतीयों के हित में नहीं हो, तो मेरे प्यारे दोस्तों उसका हड़ताल करके, प्रदर्शन करके, धरना करके, मतलब उग्र रूप धारण करके ये प्रदर्शन किया करते थे। लाल बाल पाल का नाम आपने सुना होगा, लाल बाल पाल ये इसके प्रमुख नेता थे मेरे प्यारे दोस्तों। जबकि नरम दल में दादाभाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले ये नरम दल के नेता थे। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी इसमें तो नरम दल और गरम दल में, ठीक है ना। तो इसका प्रश्न आपसे पूछा गया था 1909 के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता जो है ये मेरे प्यारे साथियों किसके द्वारा की गई थी? ये सबने गलत किया है। मनीष दैया बिल्कुल ठीक आंसर किया आप लोगों ने बिल्कुल। और कौन है भाई ये?
राकेश जी पटेल ने बिल्कुल ठीक आंसर किया, बाकी सबने मामला सेट कर दिया इसका। तो 1909 ईस्वी का जो लाहौर अधिवेशन था, मदन मोहन मालवीय जो थे ये मेरे प्यारे दोस्तों इसके प्रेसिडेंट थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1909 ईस्वी के लाहौर अधिवेशन के। अगला प्रश्न क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था? ये तो इजी प्रश्न है। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव जो था ये मेरे प्यारे साथियों कब पारित किया गया था? मद्रास, कलकत्ता, लाहौर या फिर दिल्ली? किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया यह आपसे पूछा गया है जी। जल्दी से जल्दी बताओ देखें। तो मेरे प्यारे मित्रों बात अगर की जाएगी, अगर आपसे केवल और केवल पूछता है स्वराज के बारे में, और स्वराज के बारे में अगर पूछा जाएगा तो 1906 आ जाएगा क्या? कलकत्ता सेशन, बिल्कुल ठीक है, दादा भाई नौरोजी यहां पर प्रेसिडेंट थे। लेकिन अगर आपसे पूछता है मेरे प्यारे दोस्तों पूर्ण स्वराज, तो ये आएगा 1929, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की बात अगर अपन करेंगे मेरे प्यारे साथियों, लाहौर अधिवेशन था जिसके प्रेसिडेंट जवाहरलाल नेहरू आते हैं। क्या पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी क्या लाहौर अधिवेशन में? दो दोनों बातें याद रखेंगे। स्वराज के बारे में पूछा जाए 1906 कलकत्ता, दादा भाई नौरोजी इसके प्रेसिडेंट थे। अगर पूर्ण स्वराज पूछता आपसे तो 1929 लाहौर अधिवेशन जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू आते हैं। बिल्कुल ठीक ऑप्शन आ जाएगा जी मेरे प्यारे साथियों, लाहौर अधिवेशन इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कहता है जी। अगला प्रश्न आपके सामने आता है ये, आंग्ल मैसूर युद्ध के संबंध में निम्न में से युग्मों पर गौर करना आपको। एंग्लो मैसूर बैटल जो हुए थे उनके बारे में, क्या प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ उसके बाद में मंगलोर की संधि हुई थी? द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ उसके बाद क्या मद्रास की संधि हुई थी? थर्ड एंग्लो मैसूर बैटल जो था उसके बाद में क्या श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी? जो आपको तीनों युद्ध जो दे रखे हैं उनमें से कौन सा या कौन से युग्म सुमेलित हैं, केवल में जो मैच कर रहा है वो आपको बताना है। केवल एक, केवल दो, केवल तीन या फिर एक दो तीन, क्या सभी मैच कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, ये आपको बताना है। आंग्ल मैसूर वॉर जो हुए थे मेरे प्यारे साथियों, उनमें कौन सी संधि हुई थी, किस युद्ध के बाद में, इनमें से सही मैच कौन सा कर रहा है। ये कई सारे बच्चे इसको गलत करने वाले हैं, मेरे को ऐसा लग रहा है, है ना।
एक नंबर प्रश्न आ गया है, फिर बताओ देखें, जल्दी से जल्दी बता दो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ, ओनली बी कर रहे हैं प्रशांत सोनी, राजीव पांडे वन टू थ्री बता रहे हैं। हाँ, मेरे को ऐसा लग रहा है बहुत सारे बच्चे, बिल्कुल जोया का करेक्ट आंसर आया है, सागर शर्मा का भी बिल्कुल ठीक आंसर है। अरे मेरे प्यारे साथियों, आंग्ल मैसूर, एंग्लो मैसूर वॉर जो हुए थे, तीन युद्ध की बात आपसे पूछी जा रही है, इसमें से तृतीय थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर जो था उसके बाद में ही श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी। तो बिल्कुल थर्ड ऑप्शन, केवल तीन आएगा, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। ओनली थर्ड की बात हम अगर करेंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल ठीक है थर्ड। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उस विकल्प को चिन्हित करें जो सही है। यह आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उस विकल्प को चुनना है जो सही है। Consider the following statements and mark the option which is correct. पुर्तगालियों ने कालीकट में अपना पहला कारखाना स्थापित किया। कालीकट या फिर मैं यूं कोची लिख दूं, एक ही बात है, कालीकट के तट की बात आती है। पहला पुर्तगाली गवर्नर फ्रांसिस्को डी अल्मेडा था। गोवा भारत की प्रारंभिक पुर्तगाली राजधानी थी, बाद में इसे मसूलीपट्टनम स्थानांतरित कर दिया गया था। उनमें से आपको वही चूज करना है जो करेक्ट है, जो सही है, ये आपको देखना है। देखें, बताओ, देखें इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। केवल एक और तीन, केवल एक और दो, केवल तीन या फिर उपरोक्त सभी। कौन सा सही है ये आपको देखना है। फटाक से जल्दी से जल्दी इसका आंसर बता दीजिएगा मेरे प्यारे साथियों। तो मेरे प्यारे मित्रों, बात अगर की जाएगी आपसे, अगर बिल्कुल ठीक है इसका ओल नहीं आएगा जी। अरे तो कालीकट अर्थात कोचीन में ही तो पहला कारखाना इन्होंने पुर्तगालियों ने लगाया था, बिल्कुल सही है ये तो। और प्रथम पुर्तगाली गवर्नर फ्रांसिस्को अल्मेडा ही था, बिल्कुल ये भी ठीक है। लेकिन क्या गोवा इनकी प्रारंभिक राजधानी थी क्या? नहीं थी जी, इनकी तो प्रारंभिक राजधानी कोचीन थी। अरे ठीक नहीं थी, बिल्कुल यही थी। और इसके स्थान पर गोवा जो राजधानी बनाई थी इन्होंने, ये तो 1930 में बनाई थी, 1930 ईस्वी में बनाई थी क्या? अरे 1930 ईस्वी में नहीं बनाई थी, एक मिनट रुकिएगा, 1730, 1730, ठीक है, बिल्कुल ठीक है ना। तो नीनू डी कुन्हा के द्वारा इसको बनाया गया था क्या? नीनू डी कुन्हा ने, ठीक है ना। कोचीन की बात अगर अपन करेंगे, पंद्रह चौदह सौ अट्ठानवे, पंद्रह सौ तीस, सत्रह सौ तीस नहीं, फिफ्टीन थर्टी, फिफ्टीन टेन में तो जीत ही लिया था गोवा को, फिफ्टीन थर्टी आ जाएगा ना। तो गोवा को राजधानी बनाया गया था फिफ्टीन थर्टी नीनू डी कुन्हा के समय, बिल्कुल ठीक है। तो ये तो बिल्कुल गलत आंसर होगा। तो पहला और दूसरा बिल्कुल ठीक है, तो केवल एक और दो, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओनली फर्स्ट एंड सेकंड बिल्कुल ठीक है, बी बी इसका करेक्ट आंसर है जी। नेक्स्ट देखिएगा अगला प्रश्न क्या कहता है। अरे सत्रह सौ तीस नहीं आएगा मनीष दैया जी, फिफ्टीन थर्टी की बात आती है, पंद्रह सौ तीस ईस्वी में पंद्रह सौ दस में गोवा को जीता था इन्होंने, ठीक है, जो दूसरा पुर्तगाली गवर्नर था, और नीनू डी कुन्हा यूसुफ आदिल शाह को पराजित किया था, आपको याद होगा, ठीक है। बताओ देखें अगला प्रश्न क्या कहता है जी। निम्न में से कौन सी जोड़ी सही ढंग से मेल खाती है? सूची फर्स्ट दे रखी है और सूची सेकंड दे रखी है। क्या सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ? सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तीसरा मैसूर युद्ध हुआ? अठारह सौ चौबीस से अठारह सौ छब्बीस पहला एंग्लो बर्मा युद्ध हुआ? अठारह सौ पैंतालीस छियालीस दूसरा सिख युद्ध हुआ? नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। यूपीएससी सीएससी 2004 का प्रश्न है ये। देखो जल्दी से बताओ, देखें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, फटाक से इसका आंसर बता दीजिएगा। हाँ जी जल्दी से जल्दी बताओ देखें करेक्ट आंसर क्या होगा। तो भैया इसमें से अगर हम देखें तो पहला एंग्लो बर्मा वॉर जो था 1824 टू 26, ये बिल्कुल ठीक है, और दूसरा सिख युद्ध भी अठारह सौ पैंतालीस छियालीस, तो तीन और चार दिख रहा है क्या? बी ऑप्शन में दिख रहा है भैया तीन और चार, तो बिल्कुल ये ठीक आंसर आ जाएगा इसका, है ना। और एक मिनट देखना पड़ेगा इसको दोबारा, क्या है, क्या पूछा गया, कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल खाता है ये पूछ रहा है, मेल खाने की बात पूछ रहा है जी। तो मेल खाने की बात अगर पूछी जाएगी तो मेरे प्यारे दोस्तों बात हम अगर करें <clears throat> आ, ये आपका आएगा तीसरा मैसूर युद्ध, ये बिल्कुल ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम बात करेंगे पहला एंग्लो एंग्लो बर्मी युद्ध, बिल्कुल डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, ध्यान नहीं दिया था भाई, ठीक है ना। दो और तीन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिएगा क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है, ये बताओ देखें। पिट्स इंडिया अधिनियम वॉरेन हेस्टिंग के समय, लेप्स का सिद्धांत डलहौजी के समय, डॉक्ट्राइन ऑफ लेप्स की बात अगर की जाए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कर्जन या एल्बर्ट बिल रिपन, ये तो आसानी के साथ बता सकते हो। जितने भी मैंने अब तक आपके टेस्ट करवाए थे उनमें सब में हमने इसके बारे में, इनके सबके बारे में चर्चा कर ली है, ठीक है ना। तो बताओ देखें इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? एग्जाम में यही देखना होता नहीं है या फिर है, तो नहीं है पूछ रहा आपसे। पिट्स इंडिया अधिनियम वॉरेन हेस्टिंग, लेप्स का सिद्धांत डॉक्ट्राइन ऑफ लेप्स जिसके तहत गोद निषेध नीति भी हम कहते हैं, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, यहां पर गड़बड़ लग रही है भैया, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कर्जन के समय थोड़ी आया था, ये तो लिटन के समय आया था। तो बिल्कुल सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जी। बात हम अगर करें मेरे प्यारे दोस्तों, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कर्जन के समय ना आकर के लिटन के समय आया था। बिल्कुल सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। काफी बार हमने इस प्रश्न के बारे में मेरे प्यारे साथियों चर्चा भी की है। तो ये था आज का सेशन Unacademy लर्निंग ऐप पर। अगर आपने मुझे फॉलो नहीं कर रखा है तो फॉलो अवश्य करेंगे मेरे प्यारे साथियों। Praveen Kumar के नाम से मुझे सर्च के लिए कर कीजिएगा और यहाँ फॉलो कर लीजिएगा। मेरे द्वारा तीन से चार स्पेशल अपना जो सेशन लिया जाता है ये मेन चैनल पे लिया जाता है wifistudy पर। इसको आप सभी बच्चे जरूर ज्वाइन करेंगे। सबको पाँच बजे से छः बजे तक अपनी क्लास रहेगी, स्पेशल सेशन रहेगा, ये आरपीएससी कैटेगरी में रहेगा, बिल्कुल फ्री स्पेशल सेशन रहेगा। ज्वाइन करने के लिए मेरा रेफरल कोड लगा सकते हैं। और मेरे द्वारा जो आरपीएससी कैटेगरी में और SSC कैटेगरी में बैच चलाए जा रहे हैं, इनको अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड प्रवीण इलेवन ये अप्लाई कर देना। टेन परसेंट का डिस्काउंट आप लोगों को मेरे प्यारे साथियों मिल जाएगा। साथ ही साथ जिस भी कैटेगरी में आप ज्वाइन करना चाहते हैं, किसी भी कैटेगरी में ज्वाइन करने से पहले मेरा रेफरल कोड ये अप्लाई कर सकते हो। वीकली क्विज भी होता है, डाउट सेशन भी रखा जाता है और मेरे प्यारे दोस्तों पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। तो ये था दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों आज का महत्वपूर्ण सेशन। उम्मीद करूंगा कि आप लोगों को पसंद आया होगा। लाइक जरूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे प्यारे दोस्तों इसे सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। एलडीसी वाले बच्चे शाम का Unacademy लर्निंग ऐप पर पाँच बजे से छः बजे का बैच जो है उसको अवश्य ज्वाइन करेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much guys.